Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin Coaching. आप सभी का स्वागत है आज की इस क्लास पर और आज हम पढ़ेंगे क्लास 11 का physics (HINDI MEDIUM)। हमारा चैप्टर है दोलन। आपको मालूम है कि दोलन के हमने दो लेक्चर कंप्लीट किए हैं, ये हमारा आज तीसरा लेक्चर है। दोलन क्लास 11th के physics का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आपको मालूम है कि मैं पहले भी इसके लिए आपको बता चुका हूँ कि दोलन का चैप्टर जो है आपके स्कूल एग्जाम के साथ साथ नीट के एग्जाम पर, आईआईटी के एग्जाम पर, एनडीए के एग्जाम पर, सभी तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम पर इससे बहुत अच्छे क्वेश्चन बनते हैं। तो हमने दो लेक्चर कंप्लीट किया है जिसमें हम आपको सिंपल हार्मोनिक मोशन की प्रॉपर्टी बता चुके हैं। और आज के क्लास में मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया था कि नेक्स्ट क्लास हमारा होना है simple harmonic motion of the spring, spring की सरल आवर्ती गति। तो ये टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन दे दूं कि हमारे Unacademy के क्लास पर आपको मालूम है कि वहाँ पर मेरे जो क्लासेस होते हैं, अभी आपको एक बहुत बेस्ट अपॉर्चुनिटी मिल रहा है, वो है अप टू 25% का डिस्काउंट सब्सक्रिप्शन। यदि आप अभी देखिए, इसका डेट है बिफोर मई 19, मई 19 के पहले यदि आप Unacademy पर सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 20% का डिस्काउंट तो हमारे Referral Code पर आपको मिलेगा, 5% के और आपको एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा। अप टू 25% आप इसको डिस्काउंट पा सकते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए क्या करना है, हमारा Referral Code यूज़ करना है। ये हमारा Referral Code use, Referral Code मैं आपको बता दूं, Referral Code है हमारा JPSIRLIVE। JPSIRLIVE आप Referral Code यूज़ करिए और इस कोड को यूज़ करके आप 20% अप टू 25% आपको डिस्काउंट, 20% तो आपको हमारे कोड पर मिलेगा ही। देखिए मई 19 के बाद प्राइस हाइक होने वाला है। 19 मई के बाद इसके प्राइस बढ़ जाएंगे, तो आपके लिए एक बहुत अच्छा मौका है। जितने भी स्टूडेंट्स नीट का प्रिपरेशन कर रहे हैं, आईआईटी जेईई का प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। यदि आप 2022 के भी एग्जाम में बैठ रहे हैं या 2023 के लिए भी आपने टारगेट किया है, तो यह आपके लॉन्ग टर्म टाइम के लिए सब्सक्रिप्शन लेने का बेस्ट टाइम है। मैं आपको इसका कंप्लीट डिटेल बता दूं। यहाँ पर आप देखो, ये जो हमारा सब्सक्रिप्शन का अभी डिस्काउंट पर जो रेट है 24 मंथ के लिए ये मिलता था 64,668 में, वो अभी मिल रहा है 49,280 में। दैट मीन्स आपको 15,400, 15,400 का आपको छूट मिल रहा है प्लस सब्सक्रिप्शन के लिए, आइकॉनिक पर और भी ज़्यादा। तो ये आपको चार्ट कंप्लीट डिटेल हम आपको दे रहे हैं।
और आपको पूरा कंप्लीट डिटेल इसके डिस्क्रिप्शन पर मिलेगा। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर हम आपको इसका लिंक दे रहे हैं, उस लिंक के थ्रू आप डायरेक्ट इस पर ज्वाइन कर सकते हैं, इसकी पूरी इंक्वायरी कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको Referral Code यूज़ करना है हमारा, और Referral Code आप यूज़ कर लेंगे JPSIRLIVE। ये पूरा कैपिटल लेटर में होगा और ये कोड आप यूज़ करेंगे हमारा तो आपको 20% का इस पर फीस में छूट मिलेगा। ओके, तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए है, आप इस टाइम में सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। खासकर यदि आपने NEET 2023, I I T JEE 2023 को यदि आपने टारगेट किया है तो ये आपके लिए बेस्ट मौका है कि आपको बहुत डिस्काउंट मिला। हालांकि यहाँ पर 24 मंथ, 18 मंथ, 12 मंथ, 6 मंथ और 3 मंथ, 3 मंथ के सब्सक्रिप्शन के लिए आपको यहाँ पर डिस्काउंट दिया हुआ है। ओके, तो ये बहुत अच्छा टाइम है आपके सब्सक्रिप्शन के लिए। चलिए अब हम क्लास स्टार्ट करें अपना, और आज का हमारा टॉपिक है ऑक्सीलेशन पर। ऑक्सीलेशन, दोलन। दोलन का आज हम जो स्पेशल टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है simple harmonic motion of the spring, spring की सरल आवर्ती गति। स्प्रिंग की सरल आवर्ती गति, स्प्रिंग की ग-, सरल आवर्ती गति, simple harmonic motion of spring. देखो, सबसे पहले मैं आपको एक बार दोबारा याद दिला दूं कि किसी भी पिंड की गति सरल आवर्ती गति कब होती है, किसी भी पिंड की गति को हम सिंपल हार्मोनिक मोशन कब कहते हैं। तो आपको मैंने प्रीवियस क्लास में पढ़ाया था, यदि किसी भी पिंड का त्वरण जो है, यदि किसी भी गतिशील पिंड का जो त्वरण है वह उसके ऋणात्मक विस्थापन के, यदि वह उसके ऋणात्मक विस्थापन के समानुपाती हो, तब इस कंडीशन में उस पिंड की गति को हम सरल आवर्ती गति कहते हैं। मतलब यदि किसी भी गति करने वाले पिंड के त्वरण को यदि हम उसके निगेटिव डिस्प्लेसमेंट के, ऋणात्मक विस्थापन के समानुपाती प्रूफ कर दें तो ये बात प्रूफ हो जाता है कि उसकी गति सरल आवर्ती गति होती है। और जब किसी पिंड की गति सरल आवर्ती गति होती है, शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं सिंपल हार्मोनिक मोशन, तो उस कंडीशन में उसका जो आवर्तकाल होता है, उस कंडीशन में उस पिंड का जो आवर्तकाल होता है t equal to two pi root of विस्थापन बटे त्वरण होता है। उसका फार्मूला होता है विस्थापन बटे त्वरण।
ये मैं आपको प्रीवियस क्लास का रिपीट कराया कि ये होता है। ये हम जानते हैं कि किसी भी पिंड का त्वरण जब ऋणात्मक विस्थापन के समानुपाती हो तो उसकी गति सरल आवर्ती गति होती है, और जब उसका सरल आवर्ती गति गत, होता है तो उसका जो आवर्तकाल होता है वह t equal to two pi under root विस्थापन बटे त्वरण के बराबर होता है। अब हम यहाँ पर देखें इसको स्पेशली स्प्रिंग के केस में, तो देखो स्प्रिंग के केस में क्या होता है कि सपोज अपने पास एक स्प्रिंग है, ये मैंने एक रिजिड सरफेस पर एक स्प्रिंग बनाया। सपोज ये एक दृढ़ आधार है और दृढ़ आधार पर हमने यहाँ पर एक स्प्रिंग बनाया इस तरह से। मान लो ये स्प्रिंग है और इस स्प्रिंग पर हमने एक वस्तु लटका दिया इस तरह से। इस पर इस पर बल लग रहा है F जो कि mg के बराबर होगा। तो इस स्प्रिंग पर हमने यहाँ एक वेट लटकाया हुआ है जिसका भार mg है जो कि बल होगा। भार हमेशा बल होता है। अब हमने क्या किया, इस स्प्रिंग को, इस स्प्रिंग पर हमने बल mg लगाकर इसको नीचे की ओर विस्थापित कर दिया। सपोज हमने नीचे विस्थापित कर दिया इस तरह से, तो ये जो स्प्रिंग होगा इसके हम नीचे खींच कर छोड़ दें तो यह ऊपर और नीचे क्या करेगा, दोलन करेगा। जितना दूर ऊपर जाएगा उतना ही दूरी क्या करेगा, नीचे अप एंड डाउन होगा। ठीक है, आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होगा इस बात का कि यदि हम किसी स्प्रिंग पर किसी भार को लगा दें, किसी भार को लटका दें और उस भार को यदि हम पकड़ के नीचे की ओर खींचें, तो जैसे हम उसको नीचे की ओर खींचते हैं तो खींच के छोड़ने पर वह स्प्रिंग ऊपर होता है फिर नीचे होता है, टू एंड फ्रो मोशन करता है, ऊपर नीचे गति करता है और इस समय इसकी गति सरल आवर्ती गति होती है। लेकिन हमको यहाँ प्रूफ करना है कि उसकी गति सरल आवर्ती गति होती है। तो सपोज हमने ये माना कि वह वाई डिस्टेंस ऊपर जाता है और वाई डिस्टेंस नीचे आता है, इस प्रकार से यह अपने माध्य स्थिति से वाई डिस्टेंस ऊपर और वाई डिस्टेंस ये नीचे गति करता है। इस प्रकार से हम यहाँ पर कह सकते हैं, देखो कि चूंकि हमको स्प्रिंग के लिए पता है कि स्प्रिंग पर जो लगने वाला बल होता है वह प्रोपोर्शनल टू होता है किसके, विस्थापन के वाई के। स्प्रिंग पर लगाया गया बल स्प्रिंग पर विस्थापन के समानुपाती होता है। नेचुरली ये बात क्लियर है कि हम किसी भी स्प्रिंग पर जितना बल लगाएंगे, किसी भी स्प्रिंग पर जितना बल लगाएंगे उतना ही अधिक उसमें विस्थापन होगा। तो बल जो होता है, लगाया गया बल, बल को हम ज़्यादा लगाएंगे तो ज़्यादा नीचे तक खींचाएगा और कम बल लगाएंगे तो कम नीचे तक जाएगा वो। दैट मीन्स बल विस्थापन के समानुपाती होता है। तो इस बल के विस्थापन के समानुपाती होने के बाद यदि हम इसको सॉल्व करें तो दैट इंप्लाइज इसको हम लिख सकते हैं F equal to minus K into Y, minus K into Y. यहाँ पर के क्या है, स्प्रिंग कांस्टेंट कहलाता है। के का नाम है स्प्रिंग कांस्टेंट।
स्प्रिंग नियतांक कहते हैं। और माइनस साइन क्यों यूज किया गया है? क्योंकि यह क्या करता है, बल का विरोध करता है। स्प्रिंग का नेचर होता है कि जब हम किसी स्प्रिंग पर बल लगा के उसको नीचे की ओर खींचते हैं तो स्प्रिंग क्या करता है, उसको ऊपर की ओर खींचता है। इस प्रकार से हम जानते हैं कि यदि किसी स्प्रिंग पर बल लगाया जाए तो बल लगाने से स्प्रिंग उसके विस्तार का, उसमें परिवर्तन का विरोध करता है और इस विरोधी बल के कारण ही हम यहाँ पर माइनस साइन यूज करते हैं। इस प्रकार से F इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस के वाई। ये हो गया सपोज रिलेशन नंबर वन। क्लियर, यहाँ तक बात क्लियर आपको? क्या बताया मैंने, यदि किसी स्प्रिंग पर बल लगाया जाए तो स्प्रिंग में विस्तार होता है और इस पर लगाया गया बल इसके विस्तार के या उसके विस्थापन के समानुपाती होता है। इसको हमने सॉल्व किया तो F equal to minus K into I होता है, जहाँ पर के एक नियतांक है और यहाँ पर के नियतांक को स्प्रिंग कांस्टेंट कहते हैं। अब देखो, परंतु हम यहाँ पर जानते हैं बट एफ इक्वल टू होता है एम इंटू अल्फा, बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणित त्वरण। यहाँ पर अल्फा क्या है, कोणीय त्वरण है। चूंकि यहाँ पर हम आवर्ती गति के बारे में बात कर रहे हैं, पीरियोडिक मोशन के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो त्वरण होता है वह रेखीय त्वरण नहीं होता। बल बराबर द्रव्यमान गुणित त्वरण हमको मालूम है, लेकिन यहाँ पर जो हम त्वरण यूज करेंगे वह क्या होगा, कोणीय त्वरण होता है। तो बल बराबर होता है द्रव्यमान गुणित त्वरण, यह है रिलेशन नंबर सेकंड। इसलिए एक तथा दो से यदि हम एक तथा दो को कंबाइन करें तो रिलेशन एक में आप देख रहे हो कि रिलेशन एक में क्या है, F equal to minus K into I है और रिलेशन दो में F equal to M alpha है। तो एक तथा दो से क्या हो जाएगा, M into alpha equal to minus K into Y होगा। दैट इंप्लाइज, इसको आगे सॉल्व करें तो alpha equal to minus K upon M into Y होगा। अब यहाँ पर आप देखो कि ये जो के अपान एम है यह एक कांस्टेंट है, यह एक नियतांक है। ये आपको मालूम है कि के तो मैंने अभी बताया स्प्रिंग नियतांक होता है, के तो ऑलरेडी कांस्टेंट ही है, और यहाँ पर एम क्या है, उसका मास है, जो वेट उसमें लटकाया गया उसका मास है, मास ऑलवेज कांस्टेंट होता है। तो के अपान एम क्या हो जाएगा, एक कांस्टेंट हो जाएगा। इस तरह से इसके कांस्टेंट होने के बाद हम इसको क्या कर सकते हैं, अल्फा, अब हम इसको प्रोपोर्शनल कह सकते हैं। ये प्रोपोर्शनल का निशान थोड़ा ऐसा बना लो क्योंकि अल्फा के साथ वो मिक्स हो जाता है। फिर alpha proportional to minus Y, alpha proportional to minus Y का मतलब क्या हुआ, अल्फा यहाँ पर त्वरण है और वाई क्या है, विस्थापन है। तो alpha proportional to minus Y का मतलब हुआ कि त्वरण जो है वह ऋणात्मक विस्थापन के समानुपाती होता है, और जब त्वरण ऋणात्मक विस्थापन के समानुपाती होता है तब इसकी गति को हम क्या कहते हैं, सिंपल हार्मोनिक मोशन कहते हैं, सरल आवर्ती गति कहते हैं। इस प्रकार से यहाँ पर स्प्रिंग का जो त्वरण होगा वह इसके ऋणात्मक विस्थापन के समानुपाती होगा और तब इसकी गति सरल आवर्ती गति होती है। अब जब इसकी गति सरल आवर्ती गति हो जाती है तो इसलिए इसका जो आवर्तकाल, इसका जो आवर्तकाल होगा, अभी मैंने आपको फार्मूला बताया, t इक्वल टू होगा टू पाई रूट ऑफ, ये पीछे मैंने आपको फार्मूला बताया सबसे पहले पढ़ाने से पहले कि आवर्तकाल जो होता है वो रूट ऑफ विस्थापन बटे त्वरण, विस्थापन बटे त्वरण के बराबर होता है। तो यहाँ पर विस्थापन क्या लिया है हमने, y लिया है और त्वरण को अल्फा लिया है। तो दैट इम्प्लाइज, आगे इसको हम सॉल्व करें तो t equal to two pi under root of y upon alpha. यहाँ से देखो y अपान अल्फा का वैल्यू हम यहाँ से निकाल सकते हैं। Y अपान अल्फा, इसको इधर ट्रांसफर करेंगे, इसको इधर ट्रांसफर करेंगे, तो y अपान अल्फा जब करेंगे तो m अपान के, ठीक है, अल्फा को इधर ट्रांसफर करेंगे, यहीं से निकाल देता हूँ मैं, या फिर यहाँ पर मैं एरो लगा के लिख देता हूँ दूसरे कलर से, यहाँ से मैं एरो लगा के लिख देता हूँ। यहाँ से यदि हम क्या निकालें, alpha upon y, alpha upon y, ये तो हो जाएगा हम्म अल्फा अपान वाई तो निकालना है ना अपने को, तो k upon m, sorry sorry y upon alpha, वही मैं सोच रहा था कैसे उल्टा हो रहा है फार्मूला। वाई अपान अल्फा निकालेंगे ना अपन, तो ये हो जाएगा वाई अपान अल्फा, इसको इधर ट्रांसफर करेंगे तो हो जाएगा एम अपान के। यहाँ पर माइनस साइन को हम छोड़ देंगे क्योंकि माइनस दिशा बताता है, तो माइनस दिशा बताता है उसको हम छोड़ देंगे, ये हो जाएगा टू पाई एम अपान के। तो ये जो फार्मूला निकाला गया है t equal to two pi under root m upon k m, यह स्प्रिंग के सरल आवर्ती गति के लिए फार्मूला है। इस प्रकार से स्प्रिंग की गति, यदि आपको क्वेश्चन में पूछता है कि सिद्ध करो स्प्रिंग की गति सरल आवर्ती गति होती है, तो यहाँ तक लिखेंगे अपन, सिद्ध करो कि स्प्रिंग की गति सरल आवर्ती गति होती है, तब हम उसको यहाँ तक प्रूफ करेंगे। और यदि हमको एग्जाम में बोले कि सिद्ध करो कि इसका जो आवर्तकाल है वो इतना होता है, तो यहाँ तक प्रूफ करेंगे। ओके, तो ये है स्प्रिंग की सरल आवर्ती गति। दो पिंड के सरल आवर्ती गति को हमको यहाँ पर पढ़ना है। एक तो हमको पढ़ना है स्प्रिंग की गति सरल आवर्ती गति होती है, और दूसरा पढ़ना है हमको सरल लोलक की गति सरल आवर्ती गति होती है। तो नेक्स्ट क्लास में मैं आपको सरल लोलक की गति को सरल आवर्ती गति ये प्रूफ करूंगा। एक एक छोटे छोटे पार्ट पर मैं इसको पढ़ा रहा हूँ। यदि दोनों को एक ही वीडियो में मैं आपको समझा दूं कि स्प्रिंग की गति और सिंपल पेंडुलम की गति, तो कंफ्यूजन होता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि दोनों सरल आवर्ती गति करते हैं। इसके सरल आवर्ती गति करने का नेचर अलग है और सरल लोलक जो सिंपल पेंडुलम होता है उसकी सरल आवर्ती गति करने का नेचर अलग है। इसलिए हमको क्या है, दोनों को अलग-अलग क्लास में पढ़ना ज़्यादा बेहतर है। और उसके बाद हम इसकी ऊर्जा पर दो तीन लेक्चर में क्लास कंप्लीट हो जाएगा, इसकी ऊर्जा पर हम डिस्कस करेंगे कि जब कोई भी पिंड सरल आवर्ती गति करता है तो उसकी ऊर्जा कितनी होती है, उसकी स्थितिज ऊर्जा, उसकी गतिज ऊर्जा, उसकी कुल ऊर्जा, फिर उसके बीच में रिलेशन।
तो आज के क्लास में इतना ही। आप सबसे पहले स्प्रिंग को तैयार करो। एक चीज़ ध्यान में रखना, ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। छोटा छोटा पार्ट में जो मैं इसको आपको पढ़ा रहा हूँ, हर पार्ट आपको बहुत अच्छे से तैयार करना है। तो नेक्स्ट क्लास के लिए आप रेडी रहिए, जिसमें हम सरल लोलक पढ़ेंगे और सरल लोलक इस चैप्टर का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसमें बहुत सारा डिस्कस भी करेंगे, साथ ही हम इसकी एनर्जी को पढ़ेंगे। ओके ओके, थैंक यू.